स्टुडेंट्स आज यसी अपने सलेबस दे ऐसे अब प्रेजडेंट स्पीक्स दे क्वेस्चन आंसर्स आते एक्ससाइजीज सॉल्व करांगे सब तो पहला कॉंप्रिहेंशन दे ए पार्ट दे विच देते हुए आसी क्वेस्चन सॉल्व करांगे इस चेप्टर दे टोटल 12 शोट आंसर ग्वेस्चन ने विच वतवा देना है तो मैं सब तो पहला बच्चे उस दा अनुसारे नोँ अपील करूँगा क्योंकि मैं इस चेप्टर नो अपने पिछले लेक्षर दे विच बहुत ही वधिया तरीकेनाल इजी लेंगोईज दे विच मल्टी मीडिया दी यूज कर दे हुए मैं इसनों समझाया है बहुत ही डिटेल दे विच अनालेसीज किती है ता मैं तुनू सारे नू कहांगा के तुसी एक क्वेस्चन आंसर करन तो पहला जे कर तुसी मेरा पिछला विडियो नहीं देख्या ता उपर दितते हुए लिंक ते जाके तुसी एहे विडियो ज़रूर देखो ता के तुनू इस चैप्टर बारे इस ऐसे बारे पूरी जानकारी हो जावे आते तुसी फेरे सारे क्वेस्चन आंसर्स दे जड़िया एक्सराइजी जासी करनिया ने ओदे बारे तो आनू किसे दरांदी कोई दिकत ना आवे ता जड़े स्टुडेंट्स ने यह मेरे सारे वीडियो बिछले देख रखे ने इस चैप्टर दे ता ओ इस नू कंटिनू कार सागदे ने ता स्टुडेंट्स मैं यह सारे क्वेस्चन दे आंसर्स एक पीडियाफ फाइल दे विच तियार किते ने जिमें के तुसी अपनी सक्रीन दे उपर देख पा रहे हो ता अपा एक ही क्वेस्चन लेके इस दे आंसर नू डिसकस कर देयाँ ता सब तो पहला जड़ा इस दा पहला क्वेस्चन है ओ है कि फू हैव कम एंड इन वेडिड इंडिया इन थी थाउजन यह ओफ इस हिस्ट्री पहला क्वेस्चन है चैप्टर दे शुरू जही बच्चेओ मैं तो अनू एक स्लाइड इमेज दी अबर्तों कर देऊओ दस्यसी कि सडे पारद दे विची सडे पारद एक इतिहास थे मिची है तिन हज्यार साल पराणा इतिहास है टो इस इतिहास दे विच बहुत सारे बबाहरली हमलावरा ने सडे थे McCoy主produces दे भारई है कंडे कॉन है जिसने पारद ऑपर हमला किता, ओ आये, अThe且 हमला किता इनवीड दा मतल होंदा बच्योर कर ना करना यह वो इस दी तिन हजार तन्हार साल-लाँ दिक उच्ट्री विछ इपन्न-हज़ा विच ते उन्हार ना किता जिई वे नहीं हमला किता दा मुगल्स, बाबर, इस सारे जड़े सी मुगल्स हेगे, दा पॉर्ट्यूगीज, ता ब्रिटिश, ब्रिटिश ने ता साड़े पारदयों पर किने साल राज किता है, फ्रेंच वी आए ने, डच वी आए ने, जड़े डच वी आए ने, जड़े डच उंदने बच्चे हु के वेन एकोर्डिंग टू कलाम, डिट इंडिया गेट इस फर्स्ट वीजन ओफ फ्रीडम, ता पूरा चैप्टर ता नो मैं नरेट कर देवे बच्चे व समझा ऐसी थे, अबदुल कलाम जी ने अपने इंडिया दे बारे कुछ वीजन्स रखे ने, वीजन दा मतलों दा ब के कलाम जी मुताबक, इंडिया ने अपनी अजादी दा पहला सुपना, पहला वीजन कदों देख्या, ता आंसर है के इंडिया गोट इट्स फर्स्ट वीजन ओफ फ्रीडम इन 1857 वेन वी स्टार्टिड दा वार ओफ इंडिपेंडेंस, ता पारत ने अठारा सो सुपना, अपनी फ्रीडम अजादी दा पला वीजन देख्या, जदों उसने अजादी दी लड़ाई, दा वार ओफ इंडिपेंडेंस टार किती, ता असी कहनने है के अठारा सो सुपना दे विच साधी पारत दी अजादी दी पली लड़ाई लड़ाई लड़ी गई है, सेकिंड साधा पारत एक डिवैल्प कंट्री बने है, जबन के उनने एक कहानी जी शुनाई है कि जो इस तरह ढ़ाई लड़ कि इया लड़ाई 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 है लड़की सिथा उसनों पुछ़या के उटा तु दू ही तो तू एरा गोल किया है, तो तह उसलड़की ने च्य हुए विकास शील देश ना रहे साड़ा पारत एक विक्सित देश बने एही होना दा सेकिंड विजन है फोर्थ क्वेस्चन है के वाई डास कलाम वांट इंडिया टू बिया स्ट्रोंग मिलिटरी एन एकोनोमिक पावर कलाम जी क्यों चांदे ने के साड़ा जड़ा पारत है वो मिलिटरी तोर ते अते एक आर्थिक शक्ति दे तोर ते एकोनोमिक पावर एक आर्थिक शक्ति दे तोर ते वो स्ट्रॉंग बने तावचियों आपाएं पड़या सीगा चैप्टर देविच के ये दोने चीजा नाननाल चाल दियाने, देगो इन हैंड इन हैंड ये पड़या सी फ्रेज भी पड़या सी के एक देश जे कला अपनी मिल्ट्री नुहीं स्टॉंग करी जावे लेकिन ओधी अपनी अपठा तो इन्डिया शुड बीस्टॉंग इन मिल्ट्री एंड एकोनोमिक पावर तो स्टैंड अप टु दा वर्ल्ट ता ए तोन पता थर्ड वीजन भी सीगा कलाम जीदा के इंडिया जड़ा है ओ संसार दे समने मतलब खड़े ओ अपनी चाती ठोक के अपनी मतलब सिना तान के तो कि में खड़ सकता है जएकर इन दूना हिस्यां दे विच के मिल्ट्री दे पक्खों भी असी स्ट्रॉंग हुए और एकोनोमिक आर्थिक शक्ती दे तोरते भी असी उबरिये एही सुपना कलाम जीदा सी ते एही हो चांदेने नेक्स क्वेस्चन के वाट इज इंडिया पॉजीशन रिगार्डिंग मिल्क प्रोड़क्शन और रिमोर्ट सेंसिंग सैटलाइट्स इन दा वर्ल्ड ता बच्यों मैं तो अनू चैप्टर संजांदे हुए पूरा डेटा दिता सी गा जिस दे विच टॉप दिया टैन पादन अते रिमोर्ट सेंसिंग सैटलाइट्स इन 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 रिमोर्ट सेंसिंग सै इसे तरह इंडिया रिमोट सेंसिंग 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 औधे लिए यूजुन देने Next question What is India's position in respect of the production of wheat and rice? ता दोहोर खेतरां देविच सभड़े पारत ने बहुत अच्छी अपलब्दी हासल केती है कि सभड़े पारत की पूजिशन है? केडा रैंक है? और मुषे पारत की बहुतो है वीचैन देवड़े पारत ने बादा की इंटेन थे बल्चन के इविच युषडे पारत ने बहुत आच्छी अच्छी इंटेन देवीच अच्छी अन्दधिजरी आच्छी अच्छी अच्छी ने 6th सभड़े पारत की इंटैन है सिंगापुर थेख चले जाने एही सदे पारद कोई निवासी तो किस तरह किस दराएव कारई थेख भुट दे बड़े डिटेल देफ जी कालाम जी ने आसी के वेन वी गो तू सिंगापूर, वी फॉलो देर रूल्स, जदो असी सिंगापूर च जाने है, ता असी ओना दे जड़े रूल्स ने नियम ने, उना नू फॉलो कर दे, उना नू मन दे है, वी शो गुड बहेवियर, असी अपना वद तो वद चंगा जो बहेवियर है, वो असी ओथे शो कर दे है, असी पार्किंग टिकेट्स लेने है, जरा जवी असी ज्यादा पार्किंग च अपनी गड़ी खड़ी कर लेता, असी बिना कहें, असी अपना टिकेट द्वार तो ले लेने है, असी ओथे किसे तरह दी गंदगी नी फिलान दे, सारियां गल्ला कलाम जी ने ऐसे देशे डिसकस किती है ने कि अपना वद तो वद वदिया बिहेवियर उते शो कर देया ते उना दे रूल्स फॉलो कर देया नेक्स्ट क्वेस्चन है बच्चेओ एट्थ हाव डो वी बिहेव वाल इन दुबाई ता दुबाई तो नो पता बच्चेओ है यह एक छोटा जा देश है बट बहुत ही खुबसूरत देश है ता मिडल इस्ट टे चांद है काहनते ज़ो असी दुबाई जने है, वाइल इन दुबाई, ता आसी और अचि बिहेव कर देयाया स्विंगोन शफेवा दुबाई रोल्हेगा ता मोँ जयाद में लिख přाभ्ली, ता रमदान के वाफल्त कुछ आर्मदां ते कोई वी उस तेहर देवे ले इस तेहर देवेले पबदिक ली कई खांदा नी है मतलब ओपन देविच नहीं खां दा इस तरह तषी वीच कोई टॏन एले फिश्यब मोज बना देवेलेम ग्हांदा इस तरह एक विड्यां получилось इस क्वेस्चन दे विच बच्चे ओए दस्या गया है कि जड़ा एक साथे बंबाई दे रिटाइड हुए कमिशनर ने मुनिस्पेल कमिशनर ने नाम भी दस्या है सिमिस्ट्रितिनाएकर उना ने कलाम जिनू किया सी ता अंसर है जी कि अल्ड लोग राज चाहँ थे जड़ी थे लिए लिए डॉपिंग अल ओवर दा प्लेस अल एक्ट ने मुनिस्ट्रिते विच पोल कार दें है कि जड़े लोग जड़ों साथे अमिर लोग ने ऑपने डॉग ने बाहर लें लेंदेने तै व्ने डॉग्स मिलत आ गया है same people criticized the authorities for the dirty pavements फिर उह ही बन्दे जीना ने के इस सारा कम गिता हुंदा हुंदा जुनों लियाके सारे कि तया दर उद्दर गंदगी फिलाई हुंदी है फिर उह हुझ सेम पीपल ओह ही लोग किसनों प्रिटिसाइज कर देने? अथिस आथिस कॉर्टिस कौने? मिनिस्पल कमेटी जड़ियां उत्थे दियाने उननों कहा गया है वी उननों हो क्रिटिसाइज कर देने माड़ा चंगा कहन देने के देखो जी यह सफाई नहीं कर दे हलाके गंदगी फलान वाले हो खुद हों देने के देखो डिर्टी पेवमेंट्स पेवमेंट्स पचेओ जड़े फुट पाथ हुंदेनों नहीं कहा जन्द है के देखो फुट पाथ किने गंदे रहन देने मुंबई दे जी जड़ी साथी मुनिस्पल कवर्परेशन है उसनों साफ नहीं कर दी जड़के गंदगी फला ओ आप ही रहे हुंदेने जो डॉग्स रख देने जो की कर देने के वट हैज एवरी डॉग ओनर इन अमेरिका एन जपान टू दू उन्हों की करना पेंदा है ता आंसर बच्चे ओसी बुग देविच पढ़या सी के इन अमेरिका एन जपान इन देशां देविच के अमेरिका एन जपान देविच जड़ा हार एक डॉग ओनर है जो डॉग नू सेयर करनी लेके जांदा उस दा जड़ा मालक है उसनो अपने डॉग दी जड़ियां डॉपिंग ने जो मलतियां दुरुदर फिलादेंदा है उसनो साफ करना पहनदा है आप हैस तु क्लीन अप जेकर उस दा जड़ा पैट मतलो ही पालतु है चाहे हो डॉग है चाहे हो कैट है कोई भी है जेकर उसने किसे तरह दी स्ट्रीट डर्टी करती गंदी करती अपनी ड्रॉपिंग जेनाल ता उस मालक नू उस सारा कुछ साफ करना पहनदा है 11th question है जी what do we expect from railways and airlines ता हुने थे पार्ती लोग का दी एक्जामपल लेके question बने है के दे वीदा मतलब है थे साथे पार्तवासेनों के हागया के दे असी की है आस कर दे है अपनी railways अते airlines तो एसाड़े तो नू पता है सरकारी अदारे ने बच्चों इंडियन railways and इंडियन airlines असी तो की आस कर दे है ता चैप्टर तो पढ़के साने पता करे है के वी एक्सपेक्ट दा railways तो प्रवाइड क्लीन बात्रूमस असी चाहने है के साड़ी जड़ी इंडियन railway है वो सानू बहुती साफ सुथरे बात्रूमस प्रवाइड करे सानू बात्रूमस बहुत साफ सुथरे मिलन ऐसे तरह असी एरलाइन तो एक्सपेक्ट कर दें आस राख दें के वसानू बेस्ट आफ फूट देवे वात तो वदिया खाना देवे एंड टोले ट्रीज अते व साब बन तेल वगरा जो भी है वसानू वदिया देवे असी ए चीज दी आस कर देवे लास्ट क्वेस्टन है जी जी में देहेज प्रथा या बच्चेयां दा सोशन हो या इस तरहां देश चाल देने साड़ा उना दे प्रती की एटिचूड है साड़ा की वतीरा है उना देप्रती ता आंसर है केंदे वी मेक लाओड ड्राइंग रूम प्रोटेस्ट अबड दीस सोशल इस जड़े पारत करना वखावय वाला संगर्ष करना मतलब इस तरह दिया रोडा रपा पाना गंबीर ना होना लेकिन सिरफ लगफाफे बाजी जी अपा गयने होनु कहनें जी ड्राइंग रूम प्रोटेस्ट बट वेन दा मैटर कमस तो अस केंदे पर जदो एही गल्स हड़ेते आंदी है we continue to do the reverse of that at home केंदे असी बिल्कुल औस दा उल्ट, reverse दा मतलब उल्ट अपने करे कर दे हैं एक्जामपल है कि समझाना बच्चे स्पोस करो देहेज प्रता दे बारे असी बड़ा उचा-उचा बोल दे हैं जाके मतलब मुजारे कर दे हैं ओही ड्राइंग रूम प्रोटेस् किसे दी मैरीज हुं दी है किसे लड़के दी ता असी खुद जाके लड़की वाले हैं तो देहेज दी मंग कर दें ता बिल्कुल एही अथ्य आंसर दिता गया है कि असी ड्राइंग रूम प्रोटेस्ट दूड कर दे हैं लेकिन जदो साठे दे गलवा तन दी है असी आपने सारे क्वेस्टन आंसर जे ही कंप्लीट हुं देने हुन असी अपनी इस चैप्टर दिया एक्सराइज इस वाल रूप कर दे हैं स्टुडेंट साड़ी इस चैप्टर दी जो वोकैबलरी प्रैक्टिस दी पहली एक्सराइज है उसनो सॉल्व कर जा रहे हैं ता इस आपने साइट दे उपर टोटल टैन वर्ड्स लिखे हुए मिल रहे हैं सारे दे सारे वर्ड्स वर्ड्स वर्ड दे विच आयने ता जदो मैं है चैप्टर तो अनू नरेट कर वाया सी ता उस दे मैं तो मीनिंग नाल जरूर दसे सी ता उनु जाद होंगी दूसरे पासे इ वर्ड विच आया जरूर है तासी इस नू सॉल्व कर दे साब तो पहला है विजन विजन दा बच्चे मैं तो बार बार दस्या है कि इनू कड्रीम सुपने का जन दा ता ड्रीम पिक्चर इस दा आंसर है मैं आख रहा द्रीम पादन नहीं चलो पिक्चर वी है जगह तासी dream picture दर हो गया nurture दा मतल हुँ देख स्थन करना है तो आइस दा आंसर हुँ हो जए यह सही करके bring up पाने dal है जी remote remote त सही कहनने है जड़ी साथ प influencers contrast सेंशिंग सही तयलाइστ है अटनों सेंशे से ट्री पोलेट है ट्रीमोट आया दन центр करना है अब्सेशन तो उन्हों पता है वर्डा ऐसी हो दो कि साड़े पार्ती लोग बहुत ही ज्यादा अब्सेशिव नहीं होना चो अब्सेशन है पागल पन है क्यों हो बाहर ले ब्रैंड्स वाल बहुत पाज देने ता इस दा अंसर हो गया क्रेज इक्स्ट्रीम लाइकिंग मैं क्रेज पादन यह इस दा आंसर फिफ्थ है अब्सोल्यूट अब्सोल्यूट मतल होना है बहुत पूरी तरह कम्प्लीट तए दा आंसर प्लीट हो गया जी अलेन. अलेन वर्ड जड़ा हुए हपसवएढ दिय्कुकुणहिक्षड ही dusty लग में बाराहु ऑफल्ला हुए जिसतार हम ज्या बाराहुी अपड़ाह है नोग नेटिव जड़ाउड बारों आहया हुए तासा अइशन पाद दांसरोम फोरन पादेने है पैंपर दा मतल हुंदा बच्चे जिस तरह आपा बहुत ज्यादा किसे छोटे बच्चे नो लाड़ प्यार नाल पालिये बहुत ज्यादा पैंपर अप करिये ता उसनों कहने आसी पैंपर तेदा आंसर आगया जी लव और परेज बड़ा सिंपल है कंसाइंस आत्मा आवाजनों कहा जांद है वइस अव दा सोल वाइस ओफ दा सोल, इस दा अंसर हो गया जी, अंतर आतमा दी अवाज जिसनों कहने आपा, सोल दा मतल तो उनु पता है आतमा हो दी है, इंट्रोस्पेक्शन, इंट्रोस्पेक्शन दा मतल हो दा बिटा, आतम मन्थन करना, जदो आसी सोच दे हैं, गहराई नाल के सी, की ठी क किता, की गल्थ किता, एक कोई वर्ड रह गया जी, सेल्फ अनालेसिस, नसी एथे पादेने है, सेल्फ अनालेसिस, इस तरह बच्चों सी ये सारी एक्सरसाइज सॉल्व कर लिए है, इस एक्सरसाइज नों तुसे अपनी अफैर नॉट्बुक से सही तरीक के नाल बदिया जरूर कर लेना, स्टुडेंट सुन अपने इस चैप्टर दी वोकाबिलरी प्रैक्टिज दी सेकंड एक्सरसाइज सी सॉल्व करांगे, ता इस दे विच सानू एक पासे कुछ वर्ड देते ने, जो के साधे चैप्टर दे विच ही आयने, ए टोटल दस वर्ड ने जी, ते है, जितना जित प्रापत करनी एक नाउन है ते एस दी, जैध आपा वर्ड बनाने है बच्च मतलु हूंदा है, CONCOUR, C O N Q U E R, एस साधा वर्ड होगी, ते रड़्ड वीकास बड़ासान है, इस साधा वर्ड होगी, ते ते डिवैलप, एस दी वर्ड होगी, या सी पाती, फिर आगया ग्रोथ, इजी है जी, ग्रोथ दा मतलब भी विकास हुंदा है, ते ग्रोथ हो बंदा है, जी आरो डवल्यू, इस दी वर्ब होगी, ग्रोथ, अचीवमेंट, अचीवमेंट मतलब प्राप्तियां, ए वर्ड, तो उन बता है, चैप्टर चुई आया है, के जी है ऑडशीवमेंट, एक बंदा है एक जी यजया, इस दी वर्ब है, यहीज़ एक हमने दी वर्ड तraf होगी, ψचेंफ, लिए कोई डिलत नो इस दी वर्ड वर्ड करके हो अचीज़ ने पारपत करना, हुआ इस दी वर्ड होगी, अचेंफ, प्रापत होगी, सांथन तिए थी स्ट्रेंथ पा के फिर से एन लगा देनी है इस तरह इंग् civ. नेक्स्ट वर्ड के जी यह थी सक्सेस मतलब सफलता है है सक्सीड बन दा, इस तो वर्ड डबल सी डबल एडी सक्सीड इस दी वर्ब बांदिया है नेक्स्ट है जी प्रडक्षन प्रडक्षन दा मतल हुनदा है मैनुफैक्चरिंग किसे चीज दा उत्पादन जिमें मिल्क प्रडक्षन दे विच साड़ा पारत पहले नमबर दे है ते प्रडक्षन शथद तो वर्ब बांदिये बचो प्रड्यूस उत्पादन करना एक्जामिनेशन पढ़ाता है तो अनुपता है कि इस दी वर्ब हुनदी है जी एक्जामीन पढ़ाता है ते एक्जामीन हो गया जी साड़ी वर्ब चुवाइस किसे चीज तो जदो आपा कहने है कि साड़ी किसे प्रती ज्यादा हुंदी है चुका ज्यादा हुंदी है किस अनुआ चीज बदिया लग दिया ता उसनों चुवाइस कहा दिन दे है ते चूज चुणना ते चीज डबल ओएस इस दी वर्ब होगी च्वाइस तो चूज बन गया गवर्णमेंट सरकार्नों के हाज जंदा है जी ते ए दी वर्ब बन दिया जी गवर्ण इस तरहां सी बच्वे सारे जड़े नाउंज यां वर्ब बना लियां इस सारे नो तुसी अपनिया अफैर नॉट्बुक से नॉट कर लेना वोकैबलरी प्रैक्टिस दियां दो एक्ससाइजिस करन तो बाद हुन बच्वे सी ग्रैमर एक्ससाइजिस सॉल करन दी कोशिश करांगी ता इस दी पहली एक्ससाइज है इस दे विच आपाने जो खाली था है और उस दे विच आपने सूटेवल मॉडल पर नहीं है ता पहला मैं डीटेल दे विचे संजाया हुया है उना पासिदे इस नूँ हल कर दे है पहला है जी आ लीडर डैश भी रेडी टू एक्सेप्ट रिस्पॉंसिबिलिटीज एंड सेल्फ डिसिप्लिन एथे एक एडवाइस दा बोध हो रहा है बच्चो एथे कहा जा रहा है कि इस नूँ अपनी रिस्पॉंसिबिलिटीज नूँ अपने जिम्मेवारी नूँ एक्सेप्ट करना चाहिए अथे सेल्फ डिसिप्लिन भी आपने लाना चाहिए जी याद होवे ता लिबर्टी एंड डिसिप्लिन देवेच है यां कुछ गल्लाई यां सी ता एथे है क्यो लेसंस देविच या जो मैंनु समझ जो मैं उसको समझना आया गया सी ता उसने मैंनु हेल्प नी कर सकी पड़ाई देविच ता अथे क्योंके उस दी अबिलिटी दा जिकर है उस लड़की दी अबिलिटी दा जिकर है के उस दी कुई काम करन दी सम्रथा है ता एबिलिटी नाल लेके जाओ, बारिश हो सक दिया है, यह थे possibility दा बच्यों जेकर है, जदो भी possibility दा जेकर होंदा है, यह थे model verb, मे या might लाने है, might थोड़ी जी ज्यादा strong होंदी है, possibility था ही हो कहा रहे हैं, कि आम रेला लेके जाओ, इसलिए यह थे might, यूज कर देने हैं, 4th sentence है जी, dash I come in sir, बड़ा ही simple है, तुसी सारे जने इसमें यूज कर दे हो, may I come in sir, जदो अपा किसे दी permission लेने हैं, बड़े politely, तासी may I come in sir, use कर दे है, may word जड़ा है, एहे as a suitable model है थे, 5th है, dash that I were a king, एथे इक इच्छा दा जिकर है, कि काश मैं एक राजा हुंदा, ता हमेशा would, would that a phrase कर था है, would that I were a king, इस तरीके नाल असी a model दी, जड़ी exercise और सुनू complete कर ले हैं, तो इसनू भी अपनी fair note books दे तुसी बच्चियों, नोट कर लेना है, स्टुडेंट सुन असी अपनी grammar exercises दी एक होर exercise वाल करांगे, इस exercise दे विच साने correct form of the verbs apply करनी है, जो bracket दे भी सानू दितियां हुई है, सारी या verbs ने बच्चियों, ते नाल ही सानू end दे विच sentence दिता हुए है, कि असी केड़ा tense यूज करना है, ता ए वालिया verbs होगी है, ए स साइडा tense हो गया, असी इस तरीके नाल इस नू यूज कर दे हुए, असी यह sentence is complete करने है, सब तो पहला sentence है, साइडे को ले lines-not leave-on fruits, ता conditions है, दो है जी, verbs है यूज करनी है, ए आ यूज करनी है, ता बच्चियों, simple present tense है, ता बच्चियों, simple present tense the rule तो जो पता है, कि subject दे नाल वर्ब दी फर्स्ट फर्म लग दी है ते डिजाइरेबल S और E S लग जानद है ते नाल साड़ा फिर अब्जेक्ट लग दे है साड़ा यहे नेगटव सेंटेंज है तए दो नॉट यहां दान लाने है हूँश लाइन सली फिर ङांगे इस देल जग दो लाइन सली दो लामांगे दो लामा psychic कि टीएम है कि श्टिचिजीन टाइम ड़ेश 9 कि समयते ही कम करना ठीक हुंदै ये सारे सं ze सानू बता ही है कि स्टिचिन टाइम 169 हुंदै जी अस दे ंचिक पियां सा निदीम ड़ेश नित विद्धिर कोई ज्याद एक्टी, कि याद है कि संfight प्रेजंटेंस ही हो गया सेम आही रूल के सब्जेक्ट देना लवर्ब दी पहली फॉर्म सेव है पहली फॉर्म है उदेना असी एस लगाता क्योंके स्टिच इन टाइम एक सिंग्लर है तसी सेव लगाता ता दोने पहले दोना दे सेंटेंसे दे विच जड़ा फॉर्मेट यूज किता है सिंपल प्रे देश एक्सेप्ट हर सेक्लिउजन विद रेजिगनेशन उन एथे साधी वर्ब है जी एक्सेप्ट तिसाने टैंस यूज करना है सिंपल पास्टेंस थे साधी हैं दो कंडिशन है उन सिंपल पास्टेंस दा पर रूल लिख लेने एदा हुंदा है जी सब्जेक्ट देनाल वर्ब दी सेकंड फॉर्म एंड अबजेक्ट ये साधा सिंपल पास्टेंस दारूल है उन्हें कहांदे है कि मेरे जड़ी दादी मा है उसने जो अपनी सेक्लिउजन सी जो इकला पांसी उसने विद रेजिगनेशन मतलब ना चांद होए भी एक्सेप्ट कर ली क्योंकि पा अन्हें सेक्टिट लगा देने सी जो इए कंप्लीट होगया साधा माइं ग्यांट माइंड माइं एक्सेप्ट इक्सेप्टिद रेजिगनेशन इसने माउन्ट शाड वांट ममौनिग जो भी उसने नदिग ननुषण कर येट क्रूशं जो ही दो क्रेंशन फॉर्फ ने ब सब्जेक्ट देनाल असी हैज या हैव लगने कोड़िंग तू सब्जेक्ट फेर सथी वर्ब दी तीसरी फ़म उस तो बाशाद अब ज्यक्ट लगने क्यूंके मोहुन है मोहुन देली ही ही यूज किता है ता ही सफड़ा सिंगलर हो गया ता अस देली असी है जाव चो हैज ल कि he so he has not bought a car yet उसने हजेता कि जरीकार है नहीं खरिदी क्योंकि उसको लेने ज़्यादा पैसे नहीं हन् लास्ट सेंटेंस है दा ओल्ड मैन आल्वेज डैश एनम रेला विद हीम वर्ब सद्धी है कैरी यूज़ करना है मतलब आही वाला सद्धा यूज़ होजेगा जी फॉर्मेट सब्जेक्ट सद्धा ओल्ड मैन आगया जी सिंगलर है सिंगलर प्लूरल दा चकरी नहीं हुंदा जी सद्धे सिंपल पास्टेंस ता कैरी देनाल कैरी सदी वर्ब है अफर्मेटिव संटैंस है तासी सिंपल है थे वर्ब दी दूसरी फ़र्म कैरी दे लगा देने है कैरीट दा ओल्ड मैन ऑल्वेज कैरीड है न अम्रेला विधीम जड़ा हो बजुर्ग इंसान है हमेशा अपने आली का अम्रेला लेके जानता है अमीदा बच्चे हो तानू सारे question answer short answer type जड़े आपा किते हैं समझ आगे होंगे ते सारी एक्ससाइजीज तवी तो अनू क्लियर हो गया होंगया ता तुसी ये सारा कम अपनी फैर नॉट्बुक्स ते जरूर कर लेना है मनों उस दियां पिक्स जरूर पेज देनी है किसे भी अपनी क्वेरी देले ही तुसी मनों कॉंटेक्ट कर सकते हो तन वाद